Hello friends, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel पे जिसका नाम है cognition learning centre for all, और मैं अमित आज एक नया टॉपिक लेकर के आया हूं आपके लिए जिसका नाम है direction of magnetic field and current। ठीक है, पहले मैं बता दूं कि इस magnetic field, electric field, electromagnetism पे मैंने 2-3 वीडियोस बनाए हैं। आप पहले वो दिखाइए जल्दी से, क्योंकि उसको समझे बिना ये चीज़ समझना बहुत ही मुश्किल है। सो फिर भी मैं ट्राई करता हूँ, लेकिन आप वो वीडियो ज़रूर से देखिए क्योंकि बहुत मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि ये आगे का जो है ना, आगे हम लोग जो भी पढ़ेंगे एसी मशीन, डीसी मशीन, ये उसका सबसे बेसिक चीज़ है। अगर आज ये चीज़ नहीं समझिएगा ना तो वो चीज़ समझने में बहुत ही मुश्किल आएगा। ठीक है, तो देखते हैं ये टॉपिक हमसे कहना क्या चाह रहा है। ये कुछ ऐसा है, there is a definite relation between direction of current and direction of magnetic field। मतलब हम लोगों ने अब तक magnetic field, electric field पढ़ा था, बट जब दोनों आपस में आते हैं ना तो उन दोनों में एक रिलेशन होता है। ठीक है, वो रिलेशन क्या है और उसको कैसे निकाला जाता है वो हम लोग आज के इस वीडियो में देखेंगे। ठीक है, उस रिलेशन को निकालने का दो तरीका है, एक right hand rule, एक Maxwell's corkscrew rule. ठीक है, हम एक चीज़ ज़रा आप गौर कीजिएगा ना कि हम लोग आज सिर्फ डायरेक्शन की बात करने जा रहे हैं, क्योंकि आज का हमारा topic he direction of magnetic field and current है। हम लोग आज मैग्नीट्यूड की बात नहीं करेंगे, सिर्फ डायरेक्शन की बात करेंगे। ठीक है, तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, काफ़ी ईजी टॉपिक है, मैं आपको बहुत अच्छे से समझाऊंगा, सिर्फ आप लोग इस वीडियो को पूरा देखिएगा। ठीक है, पहले हम लोग बात करते हैं right hand rule की, क्या होता है रूल। उससे पहले ना एक मैंने यहाँ एक लाइन लिखा है, उस चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है। The magnetic field made by a current। मतलब क्वेश्चन शायद अराइज हो रहा होगा आप लोगों के दिमाग में कि करंट magnetic field कैसे बना सकता है। ठीक है, तो ये एक रूल है, ये एक बहुत ही जनरल चीज़ है जो आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है अगर आप इलेक्ट्रिकल बैकग्राउंड से हैं तो। वो ये है कि जब भी एक कंडक्टर के अक्रॉस या थ्रू करंट फ्लो करता है तो वो अपने अराउंड एक magnetic field बनाता है। ठीक है, ये एक लाइन एकदम याद कर लीजिए आप लोग। ठीक है, जब भी एक कंडक्टर के थ्रू करंट फ्लो करता है तो अपने अराउंड एक magnetic field बनाता है। ठीक है, अब वो magnetic field कैसा होगा ये हम लोग इस राइट हैंड रूल में देख सकते हैं। कैसा होगा, इसी लाइन में लिखा हुआ है, the magnetic field made by the current in a straight wire curls around the wire in a ring। मतलब वो जो magnetic field होगा वो एक रिंग के फॉर्म में होगा, जैसा आप इस डायग्राम में भी देख सकते हैं। ये जो ब्लू कलर का लाइन है ना, ये एक magnetic field को दिखा रहा है दोनों तरफ पर। अब देखते हैं कि ये रूल हम लोग कैसे, इस रूल से हम लोग कैसे पता कर सकते हैं कि डायरेक्शन क्या होगा करंट का और मैग्नेट का, magnetic field का, सॉरी। ठीक है, तो देख सकते हैं यहाँ पे कि एक वायर है जिसके अक्रॉस करंट जा रहा है। ठीक है, और इस करंट के डायरेक्शन जिस तरफ है ना उस तरफ हमने राइट हैंड के थंब को ले जाएंगे, जैसा आप यहाँ देख भी सकते हैं। वो जो थंब होगा ना वो करंट के डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है, जैसा आप इस डायग्राम में भी देख सकते हैं कि इसमें करंट का डायरेक्शन ऊपर की तरफ है तो थंब को भी ऊपर की तरफ रखा गया है। अब ऊपर रखने के बाद अगर उस कंडक्टर को हम लोग पकड़ने की कोशिश करें, ठीक है, बाय कर्लिंग our fingers, अपने उंगलियों को मोड़ के उस कंडक्टर को पकड़ने की कोशिश करें, तो जिस डायरेक्शन में उंगली हमारा मुड़ेगा ना, वो डायरेक्शन होगा magnetic field का, ठीक है। या फिर इसको जनरली आप समझ भी सकते हैं कि अगर करंट का डायरेक्शन ऊपर की तरफ है तो जो magnetic field बनेगा वो क्लॉकवाइज बनेगा, या फिर दूसरे डायग्राम में आप देख सकते हैं अगर डायरेक्शन ऑफ करंट नीचे की तरफ है तो जो फील्ड बनेगा वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में बनेगा। इसी को देखने का दो और तरीका भी है, मैंने यहाँ आपके सामने पेश कर रहा हूँ। वो है thumb pointing in the direction of current, बड़ा बहुत ही अच्छे से यहाँ लिखा हुआ भी आप समझ भी सकते हैं इस चीज़ को। दोनों तरीका वही है, सिर्फ वही बताने का कि करंट और magnetic field का डायरेक्शन कैसे इंटररिलेट कर रहा है आपस में, ठीक है। दूसरा है हमारा Maxwell's स्क्रू रूल, ठीक है। ये क्या है, ठीक है। दोनों जो है ना हम लोग का तरीका वो सिर्फ हम लोग को यही बताएगा कि करंट और magnetic field का डायरेक्शन क्या होगा, ठीक है। इसमें भी हम लोग अच्छे समझ सकते हैं, इसमें थोड़ा सा इमेजिन आप कर सकते हैं, आप general day to day life में भी आप देखे होंगे, वो ये कि जब भी आप किसी दीवार पे कील ठोकने की कोशिश करते हैं या फिर आप उसको स्क्रू से अगर टाइट करने की कोशिश करते हैं, तो स्क्रू जब भी आप राइट क्लॉकवाइज की तरफ घुमाते हैं ना, तो वो जो नील होता है वो अंदर की तरफ जाता है, वो जो काटी होता है ना वो अंदर की तरफ जाता है। और जब भी आप उसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हैं ना तो वो काटी बाहर की तरफ आता है, ठीक है ना। तो जब भी हम लोग उसको घुमा रहे हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन जो होगा वो एक magnetic field को दिखाएगा, और वो जो डायरेक्शन, जिस डायरेक्शन में वो काटी घूम रहा होगा अंदर या फिर बाहर की तरफ, वो डायरेक्शन उसका करंट होगा। जैसा आप इस डायग्राम में भी देख सकते हैं, बहुत अच्छे से लिखा हुआ है, जैसे करंट नीचे की तरफ जा रहा है तो ये एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है, ऐसे ही ये सेम वही चीज़ है दिखाने का तरीका। तो मतलब एक नेल को इस छोटे से एग्जाम्पल से ही हम लोग magnetic field और करंट का डायरेक्शन को समझ सकते हैं, ठीक है। आगे हम लोग बात करते हैं force on a current carrying conductor lying in a magnetic field. मतलब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये वाला चीज़, आप बिल्कुल अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा। इस टॉपिक में कुछ ऐसा कहना चाह रहा है कि एक करंट कैरिंग कंडक्टर होगा, अगर उसको magnetic field में रखा जाए तो वो एक फोर्स को एक्सपीरियंस करेगा, ठीक है। तो जैसा आप इस डायग्राम में भी देख सकते हैं, एक magnetic field है, नॉर्थ साउथ पोल यहाँ रखा हुआ है, एक कंडक्टर है जिसके थ्रू करंट का फ्लो हो रहा है और उस पर एक फोर्स का एक्सपीरियंस हो रहा है, वो एक फोर्स को एक्सपीरियंस कर रहा है। इस पिक्चर में नीचे की तरफ है, ये जो डायरेक्शन है ना फोर्स का, ये नीचे की तरफ है, तो ये बिल्कुल डिफाइन नहीं है कि वो नीचे ही होगा। वो कैसे डिफाइन होता है, वो होता है फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से। फ्लेमिंग्स का दो रूल है वैसे, लेफ्ट हैंड और राइट हैंड रूल। इसके लिए मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको बहुत ही अच्छे से समझाऊंगा कि दोनों का इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है, वो वीडियो भी ज़रूर देखिएगा, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो पे आते हैं।
आप यहाँ छोटे से एग्जांपल में भी देख सकते हैं कि एक magnetic field दिखा रहा है, करंट दिखा रहा है और फोर्स का डायरेक्शन एक साइड नीचे की तरफ है, एक ऊपर की तरफ है, एक जगह नो फोर्स भी हो रहा है, ठीक है। तो आप सिर्फ अभी डायरेक्शन को समझिए और इसमें इस वीडियो में आप सिर्फ इतना समझिए कि एक करंट कैरिंग कंडक्टर होगा, अगर उसको magnetic field में रखा जाए तो वो एक फोर्स को एक्सपीरियंस करेगा। सिर्फ आप अभी यही समझिए। उसका डायरेक्शन क्या होगा इसको मैं और अच्छे से आप लोगों को समझाऊंगा, क्योंकि ये बहुत ही लंबा टॉपिक है, इसलिए मैं तोड़ तोड़ के ही बताने का कोशिश कर रहा हूँ आप लोग को, ठीक है। तो आगे देखते हैं। आगे ये है कि एक क्वेश्चन तो अराइज होता है, जब मैं बना रहा था तो मुझे भी हुआ था, तो आप लोग को भी होना बहुत लाजमी है। वो क्वेश्चन ये है कि what are the factors which affect the magnetic force on a current carrying conductor in a magnetic field. मतलब अभी तक तो हम लोगों ने ये देखा कि एक करंट कैरिंग कंडक्टर है, अगर उसको magnetic field में रख रहे हैं तो वो एक फोर्स एक्सपीरियंस कर रहा है, लेकिन क्वेश्चन ये है कि वो जो फोर्स होगा वो किस फैक्टर्स पे डिपेंड करेगा, ठीक है। हो सकता है बहुत सारे फैक्टर्स हों, बिल्कुल, तो वो किस किस चीज़ पे डिपेंड करेगा। तो सबसे पहला जो इसका आंसर है, सबसे पहला होगा strength of the magnetic field. बिल्कुल ऑब्वियस सी बात है, जैसा स्ट्रेंथ रहेगा magnetic field का वो पूरी तरह से डिपेंड करेगा उस फोर्स पे जो फोर्स वो एक्सपीरियंस करेगा। दूसरा, current flowing through a wire. इस क्वेश्चन में भी दो आंसर तो ऐसे ही लिखा हुआ है, जैसा आप यहाँ देख भी सकते हैं, मैग्नेटिक फोर्स और करंट कैरिंग। तो मतलब कि ये है कि फोर्स किसके बीच लग रहा है, एक करंट कैरिंग कंडक्टर है और एक magnetic field है, तो ये फील्ड और करंट ये दोनों पे तो वो निश्चित ही डिपेंड करेगा, क्योंकि इसी दोनों से मिलकर तो वो फोर्स बना पा रहा है, ठीक है। तो ये दो तो ऑप्शन होगा, लेकिन थर्ड जो चीज़ है ना वो समझना बहुत ज़रूरी है, वो है लेंथ ऑफ the wire, ठीक है। जैसे मैंने बहुत पहले एक वीडियो में भी आप लोगों को बताया था कि जो लेंथ ऑफ the wire होता है ना वो किसी ना किसी तरह करंट को डिफाइन करता है, ठीक है। वो मटेरियल जो यूज़ होता है उसका लेंथ जो यूज़ होता है वो बिल्कुल करंट को डिफाइन करता है। तो यहाँ भी अगर उस फोर्स की बात की जाए तो फोर्स निश्चित तौर पे लेंथ ऑफ the wire पे भी डिपेंड करेगा, ठीक है। अगर इसको एक फॉर्मूला वाइज भी देखा जाए तो हम लिख सकते हैं F force is equals to B into I into L, मतलब magnetic field into current into length. एक यहाँ और फैक्टर है साइन थीटा, ठीक है ना। वो साइन थीटा क्या है, ये साइन वाइन देख के हम लोग वैसे भी वो काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन यहाँ बहुत ईजी चीज़ है। आप लोग समझ सकते हैं कि जब किसी चीज़ पे फोर्स लग रहा है, ठीक है, तो वो मूव करेगा या फिर रोटेट करेगा, ठीक है ना। अगर वो रोटेट कर रहा है तो वो इनिशियली किसी पोजीशन पे रहा होगा और वो रोटेट करके किसी दूसरे पोजीशन पे गया होगा, ठीक है ना। तो वो जो शिफ्ट इन पोजीशन होगा, जैसा आप इस डायग्राम में भी देख सकते हैं, ये पहले बी पोजीशन पे था, अब ये घूम करके फिर ऊपर गया, ठीक है, तो उसके बीच में एक थीटा एंगल बन रहा है, तो वो ही थीटा जो एंगल होगा वही उसका फोर्स होगा, ठीक है।
तो ऐसा यहाँ पे आप देख भी सकते हैं थीटा क्या है। Theta is the angle that conductor makes with the magnetic field. यहाँ आप देख सकते हैं magnetic field इस साइड है और इस magnetic field के साथ जो भी एंगल बन रहा है उस फोर्स लगने के बाद वो है आपका साइन थीटा। ठीक है, तो होप आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो और प्लीज़ अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें, क्योंकि बहुत ज़रूरी है आप लोगों के सब्सक्रिप्शन, आप लोगों के लाइक्स का, खासकर आप लोगों के कमेंट्स का। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये वीडियो कैसा लगा और मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.